Hello बच्चों, hope you all are doing good. Today we are doing the chapter Our Festivals. Our festivals यानी हमारे त्योहार। Which festivals do the following things remind you of? ये आपको पिक्चर दी हुई है, ये कौन से त्योहार को आपको शो करती हैं? एकदम से आपको दिमाग में पिक्चर देखते ही कौन सा त्योहार याद आता है? This picture Eid, Diwali, Holi and Christmas. Yes. A festival is a time for fun, food, fair, singing, dancing and new colorful clothes. एक फेस्टिवल, एक त्यौहार ऐसा टाइम होता है जब हम बहुत मज़े करते हैं, बहुत मस्ती करते हैं, बहुत अच्छा अच्छा खाना खाते हैं, मेले लगते हैं, सब लोग गाना गाते हैं, डांस करते हैं और कलरफुल क्लोथ्स पहनते हैं। Many festivals are celebrated in our country. हमारी कंट्री में बहुत सारे फेस्टिवल सेलिब्रेट किए जाते हैं। There are some national festivals when the whole country remembers some special event in the past. जो हमारे कुछ नेशनल फेस्टिवल, राष्ट्रीय त्यौहार भी हैं जो पूरे कंट्री में मनाए जाते हैं, किसी प्रॉपर एक चीज़ को वो रिमेंबर, याद कराते हैं। जैसे some festivals are connected with religious events. कुछ फेस्टिवल जो हैं वो रिलीजियस इवेंट, धार्मिक धर्म से कनेक्टेड हैं। अदर्स विद सीजन, कुछ मौसम के साथ कनेक्टेड हैं। Some of the well known festivals of our country are given below. तो कुछ हम पढ़ते हैं कुछ त्योहारों के बारे में। फर्स्ट है हमारे नेशनल फेस्टिवल्स। नेशनल फेस्टिवल्स नाम से ही आपको पता लग रहा है, जिसको पूरा नेशन, पूरा देश सेलिब्रेट करता है। National festivals are celebrated in all the states. Republic Day, Independence Day and Gandhi Jayanti are our three national festivals. हमारे नेशनल फेस्टिवल्स कौन से हैं जिनको पूरा स्टेट, पूरा कंट्री जो है वो सेलिब्रेट करती है? कौन कौन से हैं ये? तीन है national festival, Republic Day, Independence Day and Gandhi Jayanti. पहले हम बात करते हैं रिपब्लिक डे की। रिपब्लिक डे, ये रिपब्लिक डे की परेड है बच्चों, आपने भी देखा होगा। रिपब्लिक डे कब सेलिब्रेट किया जाता है? 26 जनवरी को। Republic Day is celebrated on 26 January. The main function is held at Rajpath in New Delhi. और जो मेन फंक्शन है, जो आप टीवी पर देखते हो सुबह सुबह परेड होती है, ये कहाँ होती है? राजपथ दिल्ली में होती है। There is a grand parade on this day. बहुत बड़ी परेड होती है इस दिन। The armed forces, the police, folk dancers and school children take part in it. और इस परेड में आर्मी फोर्सेस जो होते हैं वो, पुलिस है, फोक डांसर्स हैं, ये सब पार्टिसिपेट करते हैं। स्कूल के बच्चे भी कुछ पार्टिसिपेट करते हैं। The The children who win awards for bravery are also a part of the parade. और इस परेड के वो बच्चे भी हिस्सेदार होते हैं जिन बच्चों को बहादुरी पुरस्कार मिलता है। They ride on elephants. वो किस पर बैठते हैं परेड में? हाथी पर बैठते हैं। और tableaus from the different states make the parades lively. जो टेबल्स होते हैं, अलग-अलग झांकियाँ होती है अलग-अलग स्टेट्स की, उनसे परेड और सुंदर लगती है। Parades take place in state capitals also. State capital में भी होती हैं ये। Now Independence Day. India became an independent country on 15th August 1947. हमारा देश जो अंग्रेजों का गुलाम था वो 15 अगस्त 1947 को आज़ाद हुआ था। Prior to this date it was under the British rule. उससे पहले अंग्रेजों के अंडर था। So we celebrate 15th August every year as our Independence Day. इसीलिए हम हर साल 15 अगस्त को अपने आज़ादी दिवस के रूप में, स्वतंत्रता दिवस के रूप में मनाते हैं। The main function is held at the Red Fort in Delhi. Red Fort New Delhi में ये फंक्शन होता है। The Prime Minister hoists the national flag and gives a speech. जो प्राइम मिनिस्टर होते हैं हमारे उस टाइम, प्रधानमंत्री, जैसे कि अब नरेंद्र मोदी जी हैं, तो वो क्या करते हैं, वो वहाँ से स्पीच देते हैं और हमारा जो नेशनल फ्लैग है तिरंगा, वो होइस्ट करते हैं। On this day we remember those who sacrifice their lives for the freedom of our country. तो हम उनको याद करते हैं जिन्होंने हमारे देश को आज़ाद कराने में अपना ज़िंदगी का बलिदान दिया था। ओके, अब हम बात करते हैं गांधी जयंती की। Gandhi Jayanti, Mahatma Gandhi was born on second October 1869। Mahatma Gandhi का जन्म हुआ था 2 अक्टूबर अठारह सौ उनहत्तर में। We celebrate this day as Gandhi Jayanti. इसीलिए 2 अक्टूबर को हम गांधी जयंती के नाम से मनाते हैं। The main function is held at the Samadhi of Mahatma Gandhi at Rajghat in New Delhi. और मेन फंक्शन कहाँ होता है? जहाँ महात्मा गांधी जी की समाधि बनी हुई है। और ये समाधि कहाँ है? न्यू दिल्ली में राजघाट पर है। Okay, the President, the Prime Minister and others dignitaries offer prayers at the Samadhi. और जो हमारे प्रधानमंत्री हैं, राष्ट्रपति हैं और बाकी जो भी बड़े-बड़े मंत्री हैं, वो समाधि पर जाकर श्रद्धांजलि देते हैं। और prayer meetings are held all over the country. पूरे देश में, स्कूलों में, ऑफिसेज में प्रेयर मीटिंग होती है। उनकी आत्मा की शांति के लिए, उनको श्रद्धांजलि देने के लिए प्रेयर मीटिंग की जाती है। Now religious festivals. ये तो बच्चों बात हुई हमारे नेशनल फेस्टिवल्स की। अब हम बात करते हैं रिलीजियस, जो हमारे धर्म से रिलेटेड हैं। Many religious festivals are celebrated in our country. बहुत सारे त्यौहार मनाए जाते हैं हमारे देश में। A few of them are जैसे कि होली, दशहरा, दिवाली, गुरुपूरब, ईद, क्रिसमस, बुद्ध पूर्णिमा एंड महावीर जयंती। हम बात करते हैं सबसे पहले होली की।
होली बच्चों का फेवरेट त्यौहार है होली। ये आप होली की पिक्चर देखो जिसमें बहुत सारे रंग गुलाल पानी के साथ हम होली खेलते हैं। Holi is the festival of colours, इसीलिए होली को फेस्टिवल ऑफ कलर भी बोलते हैं, रंगों का त्यौहार बोलते हैं। It is mainly celebrated in North India in the month of March when the weather is neither too hot nor cold. और ये कहाँ मनाई जाती है? ज़्यादातर नॉर्थ इंडिया में मनाई जाती है मार्च के महीने में, जिसमें ना ज़्यादा गर्मी होती है ना ठंड होती है। People throw coloured powder called gulal and water on one another. और जो लोग हैं जो होली मनाते हैं एक दूसरे के ऊपर पाउडर रंग बिरंगे गुलाल लगाते हैं और एक दूसरे पर पानी डालते हैं। At this time wheat, grain, mustard and millets are ready for harvest. ये वो मौसम होता है जब होली का टाइम आता है, ये वो टाइम होता है जब गेहूं, चना, मस्टर्ड, सरसों और मिलेट, बाजरा जो है वो पक कर तैयार हो जाता है काटने के लिए, हार्वेस्टिंग के लिए रेडी हो जाता है। ओके, अब हम बात करते हैं दशहरा की। Dussehra marks the victory of good over evil. Dussehra क्या दिखाता है? दशहरा दिखाता है बुराई पर अच्छाई की जीत होती है। This is also called Vijayadashami. इसको विजयदशमी के नाम से भी लोग जानते हैं। Lord Ram is said to have killed Ravan the ten headed demon king on this day. माना जाता है इस दिन जो दस सिर वाले रावण थे, एक राक्षस राजा जिसको बोलते थे, उसको भगवान श्री राम ने मारा था। Ramlila is staged during Dussehra. Dussehra के दिनों में दस दिन का ये फेस्टिवल होता है और रामलीला की जाती है। At this time Durga Puja is celebrated in West Bengal and in some other states. और दस दिन का होता है, दसवें दिन विजयदशमी को दशहरा बुलाते हैं, उससे नौ दिन पहले नवरात्रे होते हैं। तो जो वेस्ट बंगाल है वहाँ पर इन दिनों में दुर्गा पूजा होती है और बाकी अदर स्टेट्स में भी दुर्गा पूजा का त्यौहार मनाया जाता है। ओके, तो ये बच्चों दशहरा की पिक्चर है। आप मेले में गए होंगे, आपने जो रावण और कुंभकर्ण मेघनाथ है उनके पुतले भी जलते हुए देखे होंगे। अब हम बात करते हैं दिवाली की। Diwali is the festival of lights. ये क्या है? रोशनी का त्यौहार है Diwali. It is celebrated to mark the return of Lord Ram after 14 years of exile. 14 साल का वनवास काट के जब भगवान श्री राम घर वापस आए थे, उनके आने की खुशी में ये त्यौहार मनाया गया था। People clean and decorate their homes and wear new clothes. इस दिन जो लोग हैं वो अपने घरों की साफ सफाई करते हैं और अपने घरों को सजाते हैं, नए कपड़े पहनते हैं। In the evening after offering prayers to goddess Lakshmi, the goddess of wealth, they light diyas and candles and burst cracker. और भगवान श्री माता लक्ष्मी की पूजा करने के बाद, जिनको धन की देवी माना जाता है, उसके बाद शाम रात को उनकी पूजा करते हैं और फिर अपने घरों को दिया और कैंडल से सजाते हैं और बहुत पटाखे भी छोड़े जाते हैं। People wish one another happy Diwali and exchange gifts and sweets. एक दूसरे को लोग हैप्पी दिवाली विश करते हैं और आपस में गिफ्ट और मिठाइयाँ एक्सचेंज करते हैं। Now Guru Purab. ये बच्चों गुरु पूरब का त्यौहार है, ये सिख का त्यौहार है, सिख लोगों का। The birthdays of ten Sikh gurus are celebrated as the Guru Purab. जो दस सिख गुरु थे उनका जन्मदिन गुरु पूरब के रूप में मनाया जाता है। Huge processions are taken out throughout cities and towns. पूरे शहर टाउन्स में ये ह्यूज बहुत बड़ी प्रोसेशन फेरी निकाली जाती है। Prayers are held in gurdwaras all over the country. पूरी कंट्री में जितने भी गुरुद्वारे होते हैं उनमें प्रेयर की जाती है। लंगर और free food is distributed on this day. पूरे जहाँ पर भी गुरुद्वाराज होते हैं तो उस दिन क्या होता है, लंगर लगता है, फ्री में फूड मिलता है, सब लोग वहाँ पर लंगर में खाना खा सकते हैं। अब हम बात करते हैं ईद की। Eid Eid ul Fitr is the main festival celebrated by the Muslims who pray in large groups in mosques. जो मॉस्क्यू मस्जिद में जाकर बहुत सारे लोग, बहुत सारे मुस्लिम धर्म का त्यौहार है ये, बहुत सारे मुस्लिम प्रेयर करते हैं, नमाज पढ़ते हैं, ईद उल फितर का त्यौहार मनाते हैं। Sevaiyan a special sweet dish made of jaggery, milk and vermicelli. और इस दिन एक फेमस मिठाई बनती है मुस्लिम लोगों के घर में जिसको क्या कहते हैं, सेवैयाँ कहते हैं, जो गुड़, दूध और जो सेवियाँ होती हैं उनसे बनाई जाती है। Is prepared on this day. After the Eid namaz prayers the Muslims embrace and wish one another Eid Mubarak. और नमाज पढ़ने के बाद, अपनी प्रेयर करने के बाद मुस्लिम बहुत खुशी से ये त्यौहार मनाते हैं, एक दूसरे को ईद मुबारक विश करते हैं। ईदी और money is given to children. और इस दिन छोटे बच्चों को ईदी भी मिलती हैं, यानी पैसे भी मिलते हैं। Eid ul Zuha is another important festival of the Muslims. और ईद उल फितर के अलावा एक और ईद आती है ईद उल जुहा, वो भी मुस्लिम्स का फेमस त्यौहार है। ठीक है, तो उस दिन मॉस्क्यू में जो लोग हैं वो जाते हैं, नमाज पढ़ते हैं और एक दूसरे को गले लगकर ईद मुबारक बोलते हैं। Now Christmas. This is the picture of Christmas. The birthday of Jesus Christ falls on 25th December. Jesus Christ का बर्थडे आता है इस दिन 25 दिसंबर को। This day is celebrated as Christmas all over the world by the Christians. तो क्रिश्चियन जो लोग हैं वो इस दिन को क्रिसमस के रूप में सेलिब्रेट करते हैं हर साल। Prayers are held in churches, beautifully decorated Christmas tree are put up, gifts are exchanged, children wait to receive gifts and sweets from Santa Claus. जो लोग हैं, क्रिश्चियन लोग हैं, वो चर्च में जाकर प्रेयर करते हैं, एक सुंदर सा क्रिसमस ट्री को डेकोरेट करते हैं और अपने घरों में रखते हैं और एक दूसरे को गिफ्ट देते हैं और जो बच्चे हैं वो वेट करते हैं कि कब सेंटा क्लॉज आएगा और उन्हें मिठाइयाँ और गिफ्ट दे के जाएगा। Now Buddha Purnima. Buddha Purnima, the birthday of Gautam Buddha is celebrated as Buddha Purnima. और जो गौतम बुद्ध थे उनके जन्म दिवस को हम बुद्ध पूर्णिमा के रूप में मनाते हैं। Mahavir Jayanti. Mahavir Jayanti, the birthday of Lord Mahavir is celebrated as Mahavir Jayanti. Mahavir Jayanti जो जैन धर्म के स्थापक थे लॉर्ड महावीर, उनके जन्म दिवस के रूप में महावीर जयंती मनाई जाती है। नाउ हम बात करते हैं हार्वेस्ट फेस्टिवल्स की। The harvest festivals. The farmers feel happy when they see their crops ready for harvest. They celebrate this occasion. The people in different states celebrate this occasion in their own ways. Some of the festivals are Baisakhi, Bihu, Onam, Pongal, etc. जब किसान देखते हैं उनकी फसल बहुत सुंदर उगी हुई है और पकने पक गई है, कटने को तैयार है, तो वो इस चीज़ को बहुत सेलिब्रेट करते हैं, अपनी खुशी को सेलिब्रेट करते हैं, मनाते हैं। इन त्योहारों को अलग-अलग स्टेट में अलग-अलग तरीके से मनाया जाता है, जैसे कि बैसाखी है, बिहू है, ओनम, पोंगल। बैसाखी क्या है बच्चों? बैसाखी का जो त्यौहार है वो पंजाब में मनाया जाता है। Baisakhi is a colourful harvest festival celebrated in Punjab. It is usually celebrated on thirteenth April every year. हर साल तेरह अप्रैल को ये मनाया जाता है। It is also celebrates the founding of Khalsa Panth by Guru Gobind Singh Ji. Giddha and Bhangra are performed on the beats of dhol. और तेरह अप्रैल को बैसाखी के साथ साथ गुरु गोबिंद जी को ये भी माना जाता है कि इस दिन गुरु गोबिंद सिंह जी ने खालसा पंथ की स्थापना की थी, तो इसलिए भी ये सेलिब्रेट किया जाता है। जो लड़कियां हैं वो गिद्दा करती हैं और जो लड़के हैं वो भंगड़ा करते हैं ढोल के साथ। बहुत खुशी के साथ पंजाब में बैसाखी का त्यौहार मनाया जाता है। अब हम बात करते हैं बिहू की। Bihu, it is a popular harvest festival in Assam. Assam का ये पॉपुलर हार्वेस्ट फेस्टिवल है। It is celebrated three times in a year. एक साल में तीन बार मनाया जाता है। The young girls wear traditional dresses and perform special Bihu dances. Singing, dancing, feasting, bonfires and buffalo fights are the main attractions of the festivals. और इस दिन क्या करती हैं, जो लड़कियां हैं वो ट्रेडिशनल ड्रेस पहनती हैं और बिहू डांस करती हैं। बिहू जो है वहाँ के डांस फॉर्म का नाम है, इसीलिए इस फेस्टिवल को बिहू के नाम से जाना जाता है। और गाना गाते हैं, डांस करते हैं, एक दूसरे के साथ मज़े करते हैं लोग और बोन फायर करते हैं उस दिन। और जो बफेलो फाइट्स है वो ऑर्गेनाइज होती है असम में इस त्यौहार के दिन। ओके।
Now next is Pongal. ये पोंगल का त्यौहार है। It is the harvest festival in Tamil Nadu. Tamil Nadu का हार्वेस्ट फेस्टिवल है ये। Pongal is celebrated in the month of January for three days. After harvesting rice, people worship the rain god. और तीन दिन तक ये त्यौहार मनाया जाता है जनवरी के महीने में। और जब चावल की खेती पककर काट लेते हैं तो वो रेन गॉड यानी कि इंद्र देव की पूजा करते हैं। The sun god and cows rice cooked in milk and jaggery is called Pongal. किसकी पूजा करते हैं वो? रेन गॉड की, इंद्र देवता की, द सन गॉड सूर्य देवता की और गाय माता की। जो चावल हैं जो पकाकर जिनकी जिस पकने की खुशी में त्यौहार मनाया जाता है उनको दूध और गुड़ के साथ मिलके एक डिश बनाई जाती है जिसको पोंगल का नाम दिया गया है। उसी पोंगल डिश के ऊपर पोंगल त्यौहार का नाम दिया गया। Cows are fed with Pongal rice और काउ को, गाय माता को भी ये पोंगल राइस खिलाए जाते हैं। People draw kolamas to decorate their houses और जो लोग हैं वो रंग बिरंगे डिज़ाइन बनाते हैं, अपने घरों को डेकोरेट करते हैं पोंगल के दिन। Now next is Onam. Onam is a harvest festival celebrated in Kerala. It is mainly celebrated in honor of King Mahabali. Colorful boat races and beautifully decorated elephants are the main attractions of this festival. कहाँ मनाया जाता है ये त्यौहार? केरला में। और इस दिन क्या होती है? बोट रेसेस होती हैं, ठीक है। ये आपने कैलेंडर में, टीवी में भी ये पिक्चर देखी होंगी। तो इस दिन बोट रेसेस होते हैं और ब्यूटीफुल एलिफेंट डेकोरेटिव किए जाते हैं और गली में घुमाए जाते हैं, ठीक है। क्यों मनाया जाता है ये? जो केरला के किंग महाबली थे उनकी याद में, उनके ऑनर में, उनके प्राइड के लिए ये त्यौहार मनाया जाता है। नाउ कुछ हम बर्थडेज भी सेलिब्रेट करते हैं, जैसे कि some days are celebrated as the birthdays of great people like Teachers Day. Teachers Day जो कि 5 सितंबर को आता है। Teachers Day is celebrated on fifth September. It is the birthday of Doctor Sarvepalli Radhakrishnan, the second president of India. इस दिन क्या था? इस दिन डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन का जन्म दिवस के रूप में टीचर्स डे मनाया जाता है, क्योंकि ये सेकंड प्रेसिडेंट भी थे इंडिया के और ये बहुत अच्छे अध्यापक थे, तो इनकी याद में टीचर्स डे मनाया जाता है। Next is Children's Day. Children Day is celebrated on fourteen November. चौदह नवंबर को मनाया जाता है चिल्ड्रन डे, बाल दिवस। It is the birthdays of Jawaharlal Nehru, the first prime minister of India. जो भारत के सबसे पहले प्रधानमंत्री थे जवाहरलाल नेहरू, उनके जन्म दिवस के रूप में ये बाल दिवस सेलिब्रेट किया जाता है। Children fondly called him Chacha Nehru और बच्चे प्यार से उन्हें चाचा नेहरू कहकर बुलाते थे। ओके, तो ये चाचा नेहरू जी का फोटो आपको दिखाया गया है। तो बच्चे स्कूल में बाल दिवस, चिल्ड्रन डे सेलिब्रेट करते हैं।
Now let us revise the chapter. A festival is a time for fun, food, fair, singing, dancing and new colorful clothes. एक त्यौहार वो टाइम होता है जब आप मज़े करते हो, खाना खाते हो, अलग अलग तरीके का मेले में घूमते हो, गाना गाते हो, डांस करते हो, नए कपड़े पहनते हो। Festivals are mostly national, religious and harvest. तीन टाइप के फेस्टिवल्स होते हैं, national festival, religious festival and harvest festival. Republic Day, Independence Day and Gandhi Jayanti are our three national festivals. और हमारे तीन नेशनल फेस्टिवल हैं, Republic Day, Independence Day and Gandhi Jayanti. Our religious festivals are Holi, Dussehra, Diwali, Guru Purab, Eid, Christmas, Buddha Purnima and Mahavir Jayanti. ये हमारे रिलीजियस फेस्टिवल्स हैं जो हमारे धर्म से रिलेटेड हैं। Baisakhi, Bihu, Pongal and Onam are harvest festival. ये हमारे हार्वेस्ट फेस्टिवल हैं जो फसल से रिलेटेड हैं। Birthdays of some great people are celebrated as special days. जो ग्रेट महान व्यक्ति थे उनके जन्मदिन भी हम मनाते हैं, हम सेलिब्रेट करते हैं स्पेशल दिन के रूप में। ओके बच्चों, होप आपको ये चैप्टर समझ आया होगा। फिर से एक बार इसको रीड करेंगे और एक्सरसाइज की प्रैक्टिस खुद करेंगे।